हे स्टूडेंट्स, आज के हमारे इस लेक्चर में हम हमारे इस Sample Paper का क्वेश्चन नंबर 14 सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन एक केस स्टडी क्वेश्चन है। केस स्टडी क्वेश्चन दोस्तों रियल लाइफ बेस पर होते हैं, यानी कि रियल लाइफ बेस सिचुएशंस हमें दी जाती हैं और उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हमसे पूछे जाते हैं और ऐसे क्वेश्चंस को हम Maths की हेल्प से सॉल्व करते हैं। तो काफ़ी मज़ेदार चीज़ है, because यहाँ से हमें पता लगता है कि Maths की डेली लाइफ एप्लीकेशंस क्या हैं। तो हमारे इस क्वेश्चन में बोला गया है एक स्मॉल टाउन जो कि नादिया डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल में है, जो कि है कृष्णा नगर। ये काफ़ी फेमस है डॉल्स के लिए, डॉल्स जो कि क्ले की हेल्प से बनाई जाती हैं। इन क्ले से बनने वाली डॉल्स को नेचुरल कलर्स से पेंट किया जाता है एंड डिफरेंट डिफरेंट तरीके की डॉल्स यहाँ बनाई जाती हैं, जैसे कि फ्रूट, एनिमल, डोनाल्ड डक या फिर कुछ कॉमिक कैरेक्टर्स। एंड इन्हीं डॉल्स को नेशनल और इंटरनेशनल म्यूजियम में भी रिप्रेजेंट किया जाता है एंड आप इन सभी डॉल्स को इन पिक्चर्स में भी देख सकते हैं। अब इसी सिचुएशन से रिलेटेड हमारे सामने कुछ क्वेश्चंस हैं, बट उससे पहले कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ बताई गई है। सबसे पहले यहाँ क्या कहा गया, the ratio of diameters of the red spherical apples in doll 1 to that of spherical orange in doll 2 is two ratio three. तो सबसे पहले बात की जा रही है डॉल 1 एंड डॉल 2 की। दोनों डॉल्स में देखा जाए तो डॉल 1 में एप्पल्स हैं और डॉल 2 में ऑरेंजेस हैं। तो यहाँ बात की जा रही है कि दोनों जो हैं, यानी कि एप्पल्स एंड ऑरेंजेस, दोनों के जो डायमीटर्स हैं उनकी रेशो है टू रेशो थ्री। ओके, फिर बोला गया है in doll 3 male doll of blue colour has cylindrical body and a spherical head. तो यहाँ पर अगर डॉल 3 में देखा जाए तो एक मेल एंड फीमेल दो चीजें हैं, राइट। अब मेल डॉल के बारे में बताया गया कि एक ब्लू कलर की है जिसकी एक सिलेंड्रिकल बॉडी है, यस हम देख पा रहे हैं, और उसका जो हेड है वो स्फेरिकल शेप का है और दोनों कनेक्टेड है। सो यही बोला गया the spherical head touches the cylindrical body. Next, the radius of both the spherical head and the cylindrical body is 3 centimetre. यानी कि यहाँ पर इस मेल डॉल की स्फेरिकल हेड और सिलेंड्रिकल बॉडी जो है दोनों का रेडियस 3 सेंटीमीटर है and the height of the cylindrical body is 8 centimetre. इस सिलेंड्रिकल बॉडी की हाइट भी हमें गिवन है, ठीक है। अब आगे बोला गया हमें based on this above information answer the following questions. तो अब हमें कुछ क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। तो आइए सबसे पहले क्वेश्चन को रीड करते हैं। What is the ratio of the surface area of the spherical apple in doll 1 to the spherical oranges in doll 2? तो यहाँ बात की जा रही है कि डॉल 1 और डॉल 2, ठीक है, डॉल 3 और डॉल 4 को अभी हटा देते हैं बिकॉज वैसे भी ज्यादा स्पेस ले रहे हैं। तो डॉल 1 डॉल 2 की बात करते हैं। तो यहाँ कहा गया कि हाँ जी आपको क्या गिवन है इसके बारे में कि फर्स्ट में जो एप्पल है, सेकंड में जो ऑरेंज है, इन दोनों के डायमीटर्स की रेशो हमें गिवन है। अब हमसे कहा गया कि आप एप्पल्स एंड ऑरेंजेस की जो सरफेस एरिया है उनकी रेशो बताइए, ठीक है। अब सरफेस एरिया की रेशो बतानी है, हम्म, ये कैसे निकालें सरफेस एरिया, और ये भी स्फेयर्स की बात की जा रही है, राइट, बिकॉज दोनों स्फेरिकल शेप के हैं। तो सरफेस एरिया का फॉर्मूला हम जानते हैं स्फेयर्स के लिए, जो कि होता है 4 पाई आर स्क्वायर, यानी कि मुझे रेडियस चाहिए होगा तभी मैं सरफेस एरिया निकाल सकता हूँ। तो कैसे करें? तो हमें डायमीटर की रेशो गिवन है और हमें पता है कि जब हमें रेशो से इंफॉर्मेशन निकालनी होती है तो हम क्या करते हैं, हम जो वैल्यूज गिवन होती है, जो रेशो की वैल्यूज हमें गिवन होती है, उसे हम एक कॉमन वेरिएबल से मल्टीप्लाई कर देते हैं। लेट्स से वो वेरिएबल है एक्स, तो डायमीटर d1, let's say जो फर्स्ट डॉल है उसका डायमीटर d1 है, तो उस वो हो जाएगा 2x and diameter d2 हो जाएगा 3x। दोनों को मैंने x से मल्टीप्लाई कर दिया है कॉमन वेरिएबल से। अब डायमीटर्स की कुछ इंफॉर्मेशन है तो रेडियस निकाला जा सकता है। कैसे हम जानते हैं, डायमीटर का अगर हम हाफ कर दें तो रेडियस मिलता है। तो फर्स्ट डॉल के लिए यानी कि एप्पल्स के लिए जो रेडियस होगा वो होगा 2x divide by two which is equal to x, and doll two में जो ऑरेंजेस हैं उसका रेडियस होगा 3x divide by two. ठीक है, तो अब हम सबसे पहले जो एप्पल्स हैं उनका सरफेस एरिया निकालते हैं, जो कि है फोर पाई आर स्क्वायर फॉर्मुला होता है। सो फोर इंटू पाई की value twenty two by seven into radius, radius radius is x, तो एक्स का स्क्वायर। सो इसे सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा eighty eight x square divide by seven. इसी तरीके से सेकंड डॉल में जो ऑरेंजेस हैं उसका भी हम सरफेस एरिया निकाल सकते हैं by using same formula, but यहाँ पर जो रेडियस है वो बदलेगा, जो कि होगा थ्री बाई टू एक्स। इसे हमने पुट किया, इसे सॉल्व किया और आंसर आया one ninety eight x square divide by seven. But हमें तो रेशो निकालनी है, रेशो मीन्स इन दोनों को डिवाइड करके देखना पड़ेगा तो क्या फ्रैक्शन आती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एस वन यानी कि फर्स्ट डॉल में जो एप्पल्स थे उसकी रेशो लेंगे ऑरेंजेस के साथ। So S one divide by S two is equal to first की क्या थी eighty eight x square divide by seven divided by one ninety eight x square divide by seven. अब हम इस चीज को ऐसे भी तो लिख सकते हैं, डिवाइड ऐसे भी तो कर सकते हैं। नाउ अब इन दोनों को डिवाइड करना तो काफी मुश्किल है, राइट। तो हम क्या करते हैं, हम इस डिवीजन वाले सिंबल को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर देते हैं, बिकॉज मल्टीप्लीकेशन तो हो जाएगी, बट मल्टीप्लाई करते टाइम हमें इस चीज का ध्यान रखना है कि जब हम डिवीजन को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर रहे होते हैं तो जो हमारी पूरी सेकंड टर्म होती है वो रिवर्स होकर मल्टीप्लाई होती है। तो ऊपर एक्स स्क्वायर नीचे एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट, सेवन से सेवन भी कैंसिल आउट हो गया, और eighty eight and divide by one ninety eight, इसे जब आप थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो फ्रैक्शन आ जाएगी फोर बाय नाइन। तो मैं कह सकता हूँ कि S one ratio S two क्या हुआ, four ratio nine. It means जो फर्स्ट डॉल में एप्पल है और सेकंड डॉल में ऑरेंजेस, दोनों की जो रेशो है सरफेस एरिया की रेशो, वो आ रही है फोर रेशो नाइन, और यही हमने निकालना था। तो काफी इंटरेस्टिंग था, राइट। तो रियल लाइफ सिचुएशन है और उस पर हम Maths अप्लाई कर रहे हैं। चलिए अब सेकंड क्वेश्चन हमें यहाँ पूछा गया है, the blue doll three is melted and its clay used in making cylindrical drum of doll four. If the radius of the drum is 3 centimeter, find the height of the drum. यानी कि अब यहाँ बात की जा रही है डॉल 3 एंड डॉल 4 की। हमें कहा गया कि डॉल 3 में जो ये मेल बॉडी थी, यानी कि पूरी ब्लू कलर की जो बॉडी थी, इसे हमने मेल्ट कर दिया, ओके, और मेल्ट करेंगे यानी कि दोबारा से हमें क्ले मिल जाएगी वापस। अब उस क्ले को थोड़ा सा मोल्ड किया और सिलेंड्रिकल ड्रम बना दिया जो डॉल 4 में है। तो अब हमें बताना है कि जो सिलेंड्रिकल ड्रम बना है इसका रेडियस 3 सेंटीमीटर है, तो बताओ इसकी हाइट क्या होगी। नाउ स्टूडेंट्स, हमने सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम के चैप्टर में एक बात बड़ी स्टडी की थी कि जब भी हम किसी एक चीज को मेल्ट करके दूसरी शेप में कन्वर्ट करते हैं तो वहां एक चीज है वो जो हमेशा कांस्टेंट रहती है, जो कि है वॉल्यूम। यानी कि मैं कह सकता हूं कि हमारे इस डॉल 3 में जो पूरी ब्लू बॉडी है कंप्लीट, इसका जो वॉल्यूम होगा ब्लू डॉल का वो इक्वल होगा उसी सिलेंड्रिकल ड्रम के जो इसे मेल्ट करके बनाया गया था। तो बस अब इस एक्सप्रेशन से हम निकाल सकते हैं हाइट क्या होगी। कैसे देखिए, ब्लू डॉल का वॉल्यूम देखें तो वो क्या होगा। अब हमारी ब्लू डॉल दो चीजों से मिलकर बनी है, सिलेंडर एंड स्फीयर, तो हम दोनों का वॉल्यूम कंसीडर करेंगे। तो मैं ऐसे ऐसे लिख सकता हूँ, volume of cylinder plus volume of sphere, and जो सिलेंड्रिकल ड्रम है वो तो सिलेंडर ही है, ठीक है। अब सिलेंडर का वॉल्यूम, इसका फॉर्मूला होता है pi r square h plus sphere का वॉल्यूम जो कि होता है four by three pi r cube. Now अब रेडियस में कंफ्यूज ना हो जाए तो मैंने आर के नीचे सी लिखा है, ये डिनोट कर रहा है सिलेंडर के रेडियस को, और आर के नीचे एस लिखा है, इट मींस ये डिनोट कर रहा है स्फीयर के रेडियस को। अब उसके बाद बात की जाए सिलेंड्रिकल ड्रम की, तो अगेन इसका वॉल्यूम क्या होगा, पाई आर स्क्वायर एच। मैंने यहाँ पर आर और एच को कैपिटल लेटर्स में लिखा है ताकि अगेन कंफ्यूजन ना हो। ओके, अब देखा जाए इस एक्सप्रेशन में वैल्यूज को पुट करने से पहले मैं देख पा रहा हूं कि दोनों तरफ जो पाई है वो कॉमन मिल रहा है, राइट। लेफ्ट हैंड साइड में देखें तो पाई कॉमन आ रहा है, तो दोनों तरफ पाई है तो इसे तो कैंसिल आउट ही हो जाएगा। तो फाइनल एक्सप्रेशन और सिंप्लीफाई हो गया, बिकॉज पाई वैसे भी हमारी कैलकुलेशंस को लंबाई करता है। ओके, तो हमारा फाइनल एक्सप्रेशन बना r square h plus four by three r cube is equal to r square h. अब वैल्यूज पुट करते हैं, ये हो जाएगा सबसे पहले आर स्क्वायर एच, यहाँ पर रेडियस होगा यस सिलेंडर का, और दूसरी तरफ रेडियस है स्फीयर का, और हम जानते हैं कि दोनों के रेडियस तो इक्वल थे। आप क्वेश्चन में भी देखिए बताया गया था कि यहाँ पर स्फीयर और सिलेंडर दोनों का रेडियस 3 सेंटीमीटर ही है, तो ठीक है, ये तो बहुत बड़ी है, तो दोनों की जगह 3 ही आ जाएगा, ठीक है। तो ये हुआ 3 स्क्वायर इंटू हाइट 8 थी plus four by three again 3 cube is equal to, now अब यहां बात की जाए कैपिटल आर स्क्वायर एच है, कैपिटल आर यानी कि उस सिलेंड्रिकल ड्रम का रेडियस जो फिर से हमें बोला गया था कि 3 ही है, तो फिर 3 हो गया, यानी कि यहाँ तीनों केसेस में 3 ही आ रहा है रेडियस, और हाइट ये हमें निकालनी है। तो बस अब इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करके हम हाइट निकाल सकते हैं। लेफ्ट हैंड साइड को जब सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा 72 plus 36 is equal to nine h. तो जब आप एच की वैल्यू निकालेंगे तो आंसर आ जाएगा 12 सेंटीमीटर, और यही हमें निकालना था। तो हमने क्या किया, ब्लू डॉल को मेल्ट करके उसकी क्ले से सिलेंड्रिकल ड्रम बनाया जिसका रेडियस 3 सेंटीमीटर था, और हाइट हमारे पास आ रही है जो हमें निकालनी थी, जो कि थी 12 सेंटीमीटर। अगेन काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था ये भी। तो चलिए यहाँ पर आपका ये Sample Paper दोस्तों खत्म होता है। इस Sample Paper के हर एक क्वेश्चन को हमने डिटेल में स्टडी किया, एंड स्टूडेंट्स इन क्वेश्चंस को किस तरीके से हमें अटेम्प्ट करना है, किस तरीके से हमें लिखना होता है ऐसे क्वेश्चंस को एग्जाम्स में, इसके लिए PuStack आपको नोट्स भी प्रोवाइड करता है। बट इसके लिए आपको PuStack की ऐप को डाउनलोड करना होगा, बिकॉज वहां पर आपको सभी नोट्स प्रोवाइड किए गए हैं। तो फिर चलिए, all the best for your examination, thank you for watching. I am sure students आपको ये लेक्चर काफी पसंद आया होगा, और ऐसे ही मजेदार तरीके से अपने हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिए PuStack app को, जहां पर आपके पास और भी बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, जैसे कि back exercise solutions, tip videos, sample papers and much more. So what are you waiting for? Download the app now.